दोस्तों आज का वीडियो आप सबके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि यहाँ जैसा कि आप देख रहे हैं मैं आपको यहाँ पे beam दिखा रहा हूँ। ये सिंपली सपोर्टेड beam है। ये सिंपली सपोर्टेड beam क्या होता है दोस्तों, आप जैसे उस साइड आप देखेंगे कि एक कॉलम एक तरफ है या एक कॉलम दूसरे तरफ है, तो दो कॉलम के ऊपर जब एक beam आता है तो उसको हम सिंपली सपोर्टेड beam कहते हैं, जो कि जनरली हम रेसिडेंशियल अपना घर बनाते हैं तो उस पर देते हैं। तो एक जो होता है कि हम किसी इंजीनियर से या किसी टेक्निकल पर्सन से डिज़ाइन करवाते हैं beam का, तो आसानी से हमें beam का गहराई निकाल के दे देते हैं, बता देते हैं कि कितना गहराई और कितना चौड़ाई उसका विड्थ रखना है, Depth कितना रखना है, Width कितना रखना है। तो दोस्तों मैं इस वीडियो में आपको एक दो फार्मूला ऐसा बताऊंगा और दो तरीके से, IS standard code के तरफ तरीके से और दूसरा ACI American concrete institute की तरफ से भी बताऊंगा कि आप अपने घर बैठे किसी भी कितनी भी दूरी का beam है सिंपली सपोर्टेड एक रेसिडेंशियल मकान के लिए, तो आप आसानी से उसका गहराई और उसका Width यानी कि उसका Depth और Width कैसे निकाल सकते हैं, चाहे आपका beam पाँच मीटर का हो, छः मीटर का हो, तीन मीटर का हो, चार मीटर का हो।
तो दोस्तों जैसा कि आपने beam देखा, तो ये जो मैं beam आपको बताया वो सिंपली सपोर्टेड beam बताया, जो कि हम जनरली अपने रेसिडेंशियल मकान अपना जो घर बनाते हैं उसमें सिंपली सपोर्टेड beam देते हैं। सिंपली सपोर्टेड beam क्या है, जैसा कि मैं आपको यहाँ दिखा रहा हूँ, आप देख सकते हैं कि ये दो कॉलम हो गया, दोनों साइड से एक ये कॉलम हो गया, एक ये कॉलम हो गया। दो कॉलम के बीच में जो beam कनेक्टेड रहता है, जिस पे कॉलम पे ये beam हैंग करता है, उसको हम बोलते हैं सिंपली सपोर्टेड beam. इसका जो दूरी था दोस्तों पाँच मीटर का हमने लिया है। अब दोस्तों ये सबसे पहले आपको बता दूं कि पाँच मीटर यानी कि आप एक रेसिडेंशियल मकान बना रहे हैं, ठीक है, अपने रहने के लिए घर बना रहे हैं। तो दोस्तों कभी भी आपको मालूम होना चाहिए कि रेसिडेंशियल मकान का जो एक कॉलम से दूसरे कॉलम की जो दूरी हम रखेंगे वो ज़्यादा से ज़्यादा आपको पाँच मीटर यानी कि पंद्रह फीट से सोलह फीट तक ही रखना है, उससे ज़्यादा आपको नहीं रखना है। तो मैं यहाँ पे दोनों तरीके से आपको बताऊंगा कि एक beam का आपको Depth कैसे निकालना है, ठीक है, यानी कि उसका Depth आपको कैसे देना है। दो तरीका, एक तो हमारा IS standard four five six हो गया उसके हिसाब से, और एक हो गया ACI। तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा क्योंकि दोस्तों ये बहुत काम की चीज़ है। आप घर बैठे आसानी से आप पाँच मीटर का अगर आपका दूरी है यहाँ पे एक कॉलम से दूसरे कॉलम का, तो आप अपना Depth निकाल सकते हैं, या फिर पाँच मीटर से ज़्यादा बड़ा है, छः मीटर का है, सात मीटर का है, तो सिंपल ये जो फार्मूला मैं बताऊंगा यही फार्मूला रख के आप आसानी से अपना beam का जो गहराई है, Depth है और उसका Width निकाल सकते हैं। और दोस्तों एक चीज़ और आपको बता दूं कि जो यहाँ पे ये मैं बता रहा हूँ ये मैक्सिमम दोस्तों तीन स्टोरी बिल्डिंग के लिए है, यानी तीन मंजिला मकान जो है उसके लिए आप अप्लाई करें। अब देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि as per IS standard code four five six के हिसाब से जो हमें Depth निकालना है beam का, तो उसके लिए क्या करेंगे, हम एल बाई ट्वेंटी ये फार्मूला लेते हैं। एल बाई बीस आपको लेना है फार्मूला। अब ये बीस क्या है, ये दोस्तों कांस्टेंट वैल्यू है। कांस्टेंट वैल्यू क्या है, जो कि हमें I S standard code देता है, ठीक है। तो आपको सिंपल फार्मूला रखना है L by twenty. L by, अब एल हमारा क्या है, लेंथ है, यानी कि पाँच मीटर का हमने बीम लिया था तो पा-, पाँच रख देंगे और बाई ट्वेंटी कर देंगे। अब दोस्तों एक चीज़ और आपको बता दूं कि जो एल बाई ट्वेंटी यहाँ लिया हूँ मैं, वो क्या है कि इसमें फैक्टर ऑफ सेफ्टी मैं इंक्लूड नहीं किया हूँ। अगर आप सेफ्टी फैक्टर लेते हैं तो फिर आप वहाँ पे एल बाई सोलह फार्मूला यूज करके भी अपना यहाँ पे Depth निकाल सकते हैं। लेकिन एल बाई ट्वेंटी जो है I S standard code हमारा कहता है कि आप एल बाई ट्वेंटी लेके आप अपना बीम का गहराई निकाल लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो हमने एल बाई ट्वेंटी डायरेक्ट यहाँ पे फार्मूला ले लिया है। वहीं दोस्तों बता दूँ आपको कि अगर कैंटिलीवर बीम है तो कैंटिलीवर बीम के लिए आप क्या करें कि L by seven formula use कर सकते हैं, या फिर कंटिन्यूअस बीम है तो कंटिन्यूअस बीम के लिए आप L by twenty six formula use करके सिंपल सा अपना बीम का गहराई निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे कि I S standard code के हिसाब से चल रहे हैं तो एल बाई ट्वेंटी ले लिए। अब एल हमारा लेंथ हमारा पाँच मीटर था और ट्वेंटी हमने रख दिया, तो जब इसको हम कैलकुलेट करेंगे तो zero point two five metre आ गया। अब हम इसको एम एम में चेंज कर देंगे तो दो सौ पचास एम एम। तो दोस्तों जो हमें गहराई मिल गया था बीम का, वो आप सीधा से यहाँ देख लीजिए, ऐसे जो इसका Depth है, Depth हमें मिल गया था दो सौ पचास एम एम, ठीक है। अब क्या है कि हमें इसका विड्थ निकालना है, तो विड्थ के लिए हम क्या करेंगे, सिंपल सा जब आपका Depth निकल जाएगा दो सौ पचास एम एम यानी zero point two five metre, तब आप क्या करेंगे डी बाई वन पॉइंट फाइव, आपको सिंपल सा ये फार्मूला में रखना है, डी की जगह जीरो पॉइंट टू फाइव आपको ये रखना है और डिवाइड बाई वन पॉइंट फाइव से उसको कैलकुलेट कर देना है। तो जब आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो जीरो पॉइंट वन सिक्स मीटर आ गया, एम एम में चेंज करेंगे तो एक सौ साठ एम एम, यानी कि जो ये मेरा विड्थ रहेगा इसका एक सौ साठ एम एम रहेगा। अब एक चीज़ इंपॉर्टेंट यहाँ पे आपको ये बता दूँ कि ये जो है, जो मैं आपको Depth बताया दोस्तों, ये मिनिमम हमारा जो है मिनिमम Depth of beam होता है। आप पाँच मीटर तक के दूरी का जो आपको Depth है वो तो 250 एम एम आपको मिल गया। अगर 5 मीटर से कम की दूरी है तो मिनिमम यानी कि इससे कम आपको 250 एम एम से कम आपको बीम की गहराई नहीं रखनी है। और विड्थ जो है, विड्थ यानी कि जो बीम का विड्थ है वो भी आपको कम से कम डेढ़ सौ से एक सौ साठ एम एम रखनी है, उससे नीचे नहीं रखनी है, ठीक है। तो 250 एम एम से आपको चाहे 5 मीटर से कम दूरी का बीम हो, 4 मीटर 3 मीटर का, लेकिन जो मिनिमम उसका जो हमें गहराई रखनी है वो दो, दो सौ पचास एम एम यानी कि 10 इंच के करीब रखनी है। अब यहाँ पे जो है as per A C I American concrete institute code 318 और 14 के हिसाब से, 314 के हिसाब से यहाँ पे क्या है कि वो सीधा सा एक सिंपल फार्मूला है कि लेंथ ऑफ बीम, ठीक है, जितना आपका बीम का लेंथ है, ठीक है, फीट में क्या है कि पाँच मीटर था उसको हम फीट में चेंज करेंगे तो हमारा सिंपल सा अभी मैं आपको आगे बताता हूँ। तो जितना भी आपका लेंथ है फीट में वो क्या होगा कि उसका इक्वल हो जाएगा Depth of Beam इंच में, ठीक है। तो जितना फीट आपका बीम होगा उतना ही हमको क्या करना है कि इंच में उस वैल्यू को ले लेना है, तो हमारा Depth निकल जाएगा, ठीक है, उसकी गहराई निकल जाएगी। तो अब सबसे पहले लेंथ के लिए क्या था, हमारा पाँच मीटर का हमारा बीम था, जैसा मैं आपको यहाँ दिखाया था पाँच मीटर का बीम था। तो पाँच इंटू, अब ये मीटर में था तो हम सबसे पहले क्या करें, इसको फीट में चेंज कर दिए, तो पाँच into three point two eight ले लिए, तो करीबन सोलह पॉइंट फोर फोर्टी हमारा निकल गया लेंथ, यानी कि लगभग मान लीजिए तो सोलह फीट, ठीक है, सोलह फीट निकल गया जब आप इसको कैलकुलेट किए तो ये हमारा लेंथ हो गया। अब दोस्तों ये जो है ACI जो है ये सेफ्टी फैक्टर के हिसाब से, सेफ्टी फैक्टर को लेके तब यहाँ वैल्यू निकालता है, तो ये सेफ्टी फैक्टर के साथ था। वही जो मैं आपको IS standard बताया था उसमें सेफ्टी फैक्टर इंक्लूड नहीं था एल बाई ट्वेंटी फार्मूले में, ये चीज़ आप याद रखिएगा। तो यहाँ पे सोलह पॉइंट फोर आ गया, यानी कि सोलह फीट अपना लेंथ आ गया। अब यहाँ पे सिंपल सा फार्मूला था कि जितना भी फीट में आपका लेंथ होगा तो उतना आपका Depth हो जाएगा बीम का, लेकिन किस में, इंच में हो जाएगा। तो हमारा सोलह फीट था तो सेम सोलह फीट हमारा लेंथ हो गया और इक्वल सोलह इंच हमारा उसका Depth हो गया। तो सिंपल क्या हो गया कि ये अगर हमारा बीम है तो हम अगर सोलह फीट का ये बीम है तो सोलह इंच हमारा इसका बीम का गहराई हो गई, ठीक है। तो सिंपल सा फार्मूला है, इसमें आपको ज़्यादा कुछ सोचना नहीं है। तो आप दोनों ये फैक्टर आजमा सकते हैं, जितना भी आपका साइज़ का बीम हो उस हिसाब से आप अपना कैलकुलेट करके निकाल सकते हैं आसानी से और ख़ुद डिजाइन कर सकते हैं। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर इससे रिलेटेड आपको कोई डाउट है तो आप मेरे से कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उसका कोशिश करूँगा पूरा आपको जवाब देने का। और दोस्तों चैनल पे अगर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि ऐसे ही नए नए और इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको हमेशा मिलती रहे।